हेलो दोस्तों, मैं सचिन अरोड़ा एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Arora Educator के इस ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। So I hope you all are doing great, आप सब बहुत बढ़िया होंगे। आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे UPPCL Assistant Accountant में 31 तारीख को जो पेपर हुआ उसमें ऑब्जेक्शंस कैसे अप्लाई किया जाए। पहली बात तो ये याद रखिएगा कि सभी कैंडिडेट्स को जिनका भी पेपर थर्टी फर्स्ट को हुआ है सभी को यहां पर ऑब्जेक्शन अप्लाई करने हैं, मैंडेटरी है, कंपलसरी है आपके लिए। ये मत सोचिएगा कि कुछ कैंडिडेट्स ने कर दिया तो मुझे नहीं करना है। सभी कैंडिडेट्स को थर्टी फर्स्ट में जिन्होंने भी पेपर दिया है उन सभी को ऑब्जेक्शन अप्लाई करना है। कैसे आप अप्लाई करेंगे इसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा अभी, एज वेल एज प्रूफ भी मैं आपको दूंगा कि कहां से आपको प्रूफ लेना है, कैसे आपको उस फाइल को अटैच करना है। सारे प्रूफ तैयार कर लिए गए हैं हमारे थ्रू विद वैलिड डॉक्यूमेंट्स, जिसमें वैलिड प्रूफ हमें लगा दिया है कि ये क्वेश्चन क्यों गलत है, कैसे आपको ये प्रूफ मिलेंगे और कैसे आप ऑब्जेक्शन करेंगे। पूरा step by step complete process के लिए तैयार हो जाइए। एक पेन और कॉपी भी ले लीजिए, जहां पर साथ ही साथ में वीडियो को पॉज कर करके आप उसके प्रोसेस को नोट डाउन भी करिए। ठीक है, अगर आप किसी साइबर कैफे में जाते हैं और फिल करवाते हैं ऑब्जेक्शन को तो ये वीडियो आप जरूर दिखा दीजिएगा, सभी जगह पर इस वीडियो को भी शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि मैक्सिमम कैंडिडेट्स यहां पर ऑब्जेक्शन को अप्लाई कर पाए। क्या है complete process, have a look guys, देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, जो प्रूफ है, ये कहां पर मिलेगा आप सभी लोगों को? तो ये प्रूफ मैंने डाल दिया है, अपलोड कर दिया है Arora Educator टेलीग्राम चैनल पर। आपको ये चैनल कैसे मिलेगा? बहुत सारे कैंडिडेट्स ऑलरेडी कनेक्टेड हैं। वो कैंडिडेट्स जो अभी तक टेलीग्राम चैनल से कनेक्टेड नहीं है वो सर्च कर लीजिएगा टेलीग्राम पे Arora Educator चैनल लिखकर। क्या लिखिएगा? Arora A R O R A educator E D U C A T O R channel C H A double N E L, बिना किसी स्पेस के, तो आपको मिल जाएगा ये चैनल जिसमें 19,000 प्लस सब्सक्राइबर्स हैं। याद रखिएगा यही वाला वैलिड होगा जिसमें 19,000 प्लस सब्सक्राइबर्स आपको दिख रहे होंगे। ज्वाइन कर लीजिएगा इसको। ज्वाइन करने के बाद यहां पर आपको लास्ट में यूपीपीसीएल की PDF फाइल्स दिख रही होंगी, उनको आप डाउनलोड कर लीजिएगा और उन PDF फाइल्स को ही आपको अटैच करना है जब आप क्या कर रहे हो, ऑब्जेक्शन कर रहे हो। ठीक है, ऑल इन PDF फॉर्मेट, जितनी भी फाइल्स हमने यहां पर आपको दी हैं वो PDF फॉर्मेट में ही प्रोवाइड करी हैं। चलिए अब पहला क्वेश्चन ये उठता है, इसके बाद ये तो हो गया कि डॉक्यूमेंट आपको कहां मिलेगा, ये डॉक्यूमेंट में होगा क्या, इसका भी एक फॉर्मेट मैंने आपको यहां पर दिखा दिया है। जो प्रूफ है, जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, जो मैंने आपको PDF में दिया है, इसमें क्वेश्चन है जो गलत है, जिसमें ऑब्जेक्शन आपको करना है, उसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए ये मैंने लिख दिया है। रिमार्क्स, ये रिमार्क काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रिमार्क मैंने यहां पर भी लिखे हैं और ये रिमार्क आपको ऑब्जेक्शन फिल करते समय भी लिखने होंगे। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप, मिस मत करिएगा। कहीं पर भी गलती करी तो फिर फॉर्म सबमिट नहीं होगा या एक्सेप्ट नहीं होगा, इसलिए बहुत ध्यान से एक एक प्रोसेस को समझिएगा। इस PDF फाइल में हमने आपको क्या प्रोवाइड किया है, क्वेश्चन, उसका करेक्ट आंसर, रिमार्क। रिमार्क ये आपको ऑब्जेक्शन वाले फॉर्म में भी फिल करना है, तो यहां से कॉपी कर लीजिएगा रिमार्क को, और जब आपसे ऑब्जेक्शन वाले फॉर्म में रिमार्क पूछे तो वहां पर पेस्ट कर दीजिएगा। ठीक है, तो सभी क्वेश्चंस में मैंने रिमार्क लिख दिया है ताकि आप इसको अटैच भी कर पाए और साथ ही साथ उस फॉर्म में भी, ऑब्जेक्शन वाले फॉर्म में भी आप इस रिमार्क को कॉपी पेस्ट कर पाए। ठीक है, अब ये कैसे करेंगे, कॉपी पेस्ट कब करेंगे, ये अभी मैं आपको बताऊंगा। नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन, जब आप ऑब्जेक्शन वाला फॉर्म भरेंगे वहां पर आपसे पूछा जाएगा नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन। कई सारे ऑप्शंस होंगे वहां पर, तो जो भी ऑप्शन मैंने यहां पर मेंशन किया है PDF में हर एक क्वेश्चन के साथ, वो आप ऑप्शन मेंशन कर देंगे। जैसे इनकरेक्ट आंसर की, वहां पर पॉपअप ओपन होगा, उसमें से आपको सिलेक्ट करना होगा नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन। हमने कहा सपोज करिए ये है इनकरेक्ट आंसर की, जैसे ही आप इनकरेक्ट आंसर की चूज करेंगे आपसे वो फर्दर डिटेल्स मांगेगा जिसके बारे में अभी हम बात करेंगे। फिर हमने यहां पर दे दिया है वेबसाइट के screenshot along with the link. देखिए यहां मैटर क्या करता है, यहां मैटर ये करता है कि आप प्रूफ में क्या लगा रहे हैं, बुक का स्क्रीनशॉट भी लगा सकते हैं, वेबसाइट का लिंक और स्क्रीनशॉट भी लगा सकते हैं। उनको सिर्फ ये देखना है कि ये जो क्वेश्चन जिस पर हम ऑब्जेक्शन कर रहे हैं क्या ये वाकई में ऑब्जेक्शनेबल है। ये चीज तो वो लोग खुद भी क्रॉस चेक करेंगे और ऐसा कोई भी क्वेश्चन यहां पर नहीं है जो उनको पता नहीं है, लेकिन बाई मिस्टेक शायद उनसे कोई दूसरी आंसर की अटैच हो गई है, क्या हुआ है मुझे नहीं पता, लेकिन ये बहुत आसान क्वेश्चंस हैं जिनके गलत आंसर्स प्रोवाइड किए गए हैं जो UPPCL वालों को भी पता है। तो आप बिल्कुल बेफिक्र होके जो मैंने ऑब्जेक्शंस दिए हैं वो आप अप्लाई कर दीजिएगा, सभी के ऑब्जेक्शंस यहां पर एक्सेप्ट कर लिए जाएंगे। ठीक, तो मैंने यहां पर क्या दिया है, website screenshot along with the links.
समझ में आ गया कि PDF में आपको क्या-क्या मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन ये उठता है, सर हमें ये तो समझ में आ गया कि PDF मिलेगी कहां, टेलीग्राम पे। दूसरा हमें ये भी समझ में आ गया कि इस PDF में क्या-क्या चीजें गिवन हैं, ये ये चीजें मेंशन्ड हैं। अब आती है मुद्दे की बात कि अप्लाई कैसे करें ऑब्जेक्शंस को, क्या प्रोसेस है। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, यूपीपीसीएल की वेबसाइट को ओपन करना है। H T T P S W W W dot U P P C L dot O R G या आप सिंपली गूगल पे यूपीपीसीएल वेबसाइट लिख दीजिएगा। पहली वेबसाइट आपको दिख रही होगी U P P C L dot O R G के नाम से, क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद एक टैब आपको दिखेगा वैकेंसी और रिजल्ट के नाम से। किस नाम से? वैकेंसी और रिजल्ट। इस पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर इसके बाद आपके सामने ऐसा एक कंप्लीट फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसमें बहुत सारे लिंक दिए होंगे। यहां पर आपको सबसे पहला लिंक चूज करना है जिसमें दिया होगा download response key and upload objection for CBT conducted on dated 31/7/2023 for the post of assistant accountant against the advertisement number so and so, है ना। इस पे आप व्यू या डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप व्यू या डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा जहां पर आपसे यूजर आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा। जैसे आपने आंसर की के लिए किया था वैसे ही यहां पर आपको यूजर आईडी और पासवर्ड जो आपके पास में है अलोंग विद दी कैप्चा, जो यहां पर कैप्चा दिया हुआ है ये प्रॉपर तरीके से मेंशन कर दीजिएगा और लॉगिन कर दीजिएगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपके सामने अगेन एक पेज अपीयर होगा जिसमें तीन टैब दे रहा होगा, applicant details, objection form, candidate response. आपको क्या करना है, ऑब्जेक्शन अप्लाई करना है, तो आप किस पर जाएंगे, ऑब्जेक्शन फॉर्म पर जाएंगे और क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहां पर क्या होगा गाइस, एक मेन्यू बन के आ रहा होगा ऑब्जेक्शन फॉर्म में क्लिक करने के बाद प्लस करके, जहां टैब दिया होगा जिसपे लिखा होगा click here to raise the objection. जैसे ही आप ऑब्जेक्शन फॉर्म पे आपने क्लिक किया, फिर क्या करना है इसके बाद, click here to raise objection plus का सिंबल बन के आ रहा होगा, इस टैब पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस टैब पर क्लिक करेंगे जो कि हाईलाइटेड है, आपके सामने इंस्ट्रक्शन वाला पेज आ जाएगा जिसमें आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आपको किस तरीके से ये ऑब्जेक्शन अप्लाई करना है।
ये इंस्ट्रक्शंस आपको एक बार पढ़ लेने हैं, वो मैं आपको बता भी दूंगा अभी कि ये इंस्ट्रक्शंस क्या-क्या हैं। फिर इसके बाद आप इसको रीड करने के बाद क्लोज कर दीजिएगा। रीड करने के बाद क्या करेंगे, क्लोज करेंगे। ये इंस्ट्रक्शंस में मेन बातें क्या-क्या हैं वो मैंने यहां पर शॉर्ट में आपके लिए लिख दी हैं। पहला पॉइंट, ऑब्जेक्शन सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही एक्सेप्ट किया जाएगा, किसी और दूसरी भाषा में ऑब्जेक्शन को अप्लाई नहीं किया जा सकता है। दूसरा पॉइंट, एडिटिंग नॉट पॉसिबल। एक बार अगर आपने ऑब्जेक्शन भेज दिया तो उसमें आप बदलाव नहीं कर पाएंगे, इसलिए बहुत आराम से, बहुत कूल डाउन होके आपको हर एक ऑब्जेक्शन को अप्लाई करना है। बार बार रीचेक करिएगा अप्लाई करते समय कि कोई डेटा गलत तो नहीं मेंशन कर रहे हैं, क्योंकि उसमें एडिटिंग पॉसिबल नहीं है। रिमार्क्स, रिमार्क आपसे पूछा गया है और ये देना जरूरी है। वैलिड एक्सप्लेनेशन रिक्वायरमेंट होगी रिमार्क्स में। अगर ये एक्सप्लेनेशन सही नहीं हुई तो आपका ये जो ऑब्जेक्शन है ये चेक नहीं होगा, इसलिए रिमार्क को मैंने हर एक पीडीएफ में मेंशन कर दिया है, तो वहां से आप कॉपी करेंगे, पेस्ट करेंगे यहां पर रिमार्क सेक्शन को। अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट यानी प्रूफ, प्रूफ आपको अपलोड करना है जो मैंने आपको प्रोवाइड किया है टेलीग्राम चैनल पर, वो आपको यहां पर ब्राउज करना होगा, अपलोड करना होगा, है ना, और अटैच करना होगा यहां पर। अपलोडिंग का साइज कितना है, 400 केबी, तो इसकी टेंशन आपको लेने की रिक्वायरमेंट है नहीं, क्योंकि जितनी भी मैंने पीडीएफ फाइल्स दी हैं वो 200-250 केबी के लगभग है, है ना। तो अपलोडिंग का साइज कितना होना चाहिए, 400 केबी। लेकिन अगर आप खुद अपने पास से कोई डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि साइज 400 केबी हो और अपलोड करने का जो फॉर्मेट है, जो फाइल है, वो पीडीएफ, जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में ही होनी चाहिए। मैक्सिमम कितने डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कर सकते हैं, एक पीडीएफ बना के मैं आपको दे रहा हूं। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा और भी कोई प्रूफ है आपके पास तो आप उनको भी अटैच कर सकते हैं। एक मेरी पीडीएफ हो गई हर एक क्वेश्चन के ऑब्जेक्शन के साथ में, हर एक आंसर के ऑब्जेक्शन के लिए, और प्लस आप 4 सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट और भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके पास कोई बुक की इमेज है, कोई स्क्रीनशॉट है, कोई दूसरी वेबसाइट का लिंक है, स्क्रीनशॉट है, तो आप बिल्कुल यहां पर मल्टीपल भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो टोटल कितने लगाएंगे, 5 सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट। ये तो आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस हो गए। क्लोज कर दीजिएगा पढ़ने के बाद। जैसे ही आप क्लोज करेंगे आपके सामने एक फॉर्म, ऑब्जेक्शन फॉर्म ओपन हो जाएगा।
ये है असली फॉर्म जो आपको फिल करना है, सबमिट करना है और यहां पर कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। इस फॉर्म में कुछ डिटेल्स आपकी ऑलरेडी फिल होंगी, जैसे आपका नाम है ना, blah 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 and so on, और भी सारी डिटेल्स, किस दिन आपका पेपर था, शिफ्ट कौन सी थी, ये ऑटोमेटिकली फिल होगी जिसको आप बदल नहीं सकते। यहां पे आपको चूज करना होगा सबसे पहले क्वेश्चन आईडी। क्वेश्चन आईडी का मतलब जिस क्वेश्चन में आपको ऑब्जेक्शन लगाना है उसकी आईडी क्या है। ये आईडी आपको कहां से मिलेगी? आंसर की से। जो आंसर की आपके पास में है अपनी, अपनी ही आंसर की से अप्लाई करिएगा। अब सपोज करिए मैंने यहां पर एक स्क्रीनशॉट भी लगा दिया है आंसर की का। हर एक क्वेश्चन में, हर एक आंसर में क्वेश्चन आईडी दी हुई है, ऑप्शंस की आईडी दी हुई है, स्टेटस दिया हुआ है और चूजन ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहां पर आपको क्या सिलेक्ट कर लेना है? Question ID. जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक मेन्यू ओपन होगा जिसमें से जो भी क्वेश्चन आपको सिलेक्ट करना है, जिसपे ऑब्जेक्शन अप्लाई करना है, वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिर नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन, ये इंपॉर्टेंट है। नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन में इतने सारे ऑप्शंस गिवन हैं, incorrect, all options incorrect, multiple correct answers, incorrect answer key या ट्रांसलेशन एरर। अस्पष्ट प्रश्न, सभी विकल्प गलत हैं, एक से अधिक सही उत्तर है, गलत उत्तर कुंजी या अनुवाद त्रुटि। यहां पर आपको सिलेक्ट करना होगा। और ये जो नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन है, ये भी मैंने जो टेलीग्राम पर आपको PDF दी है उसमें हर एक क्वेश्चन में मैंने मेंशन कर दिया है कि वहां पर एरर का जो टाइप है, जो नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन है, वो क्या है। तो वही फिल करिएगा जो मैंने दिया है। ये सिलेक्ट करने के बाद आपसे रिमार्क्स पूछे जाएंगे, है ना, लिखा हुआ है ना यहां पे रिमार्क। अब यहां पर जो आप रिमार्क देंगे ये भी मैंने आपको PDF दी हुई है टेलीग्राम पे, तो हर एक क्वेश्चन के साथ में मैंने आपको उसका रिमार्क दिया हुआ है। कॉपी कर लीजिएगा, पेस्ट कर दीजिएगा रिमार्क यहां पर और क्लिक here to upload पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक here to upload में क्या जाएगा आप समझ गए होंगे। जो PDF फाइल्स मैंने आपको प्रोवाइड करी है टेलीग्राम पे, उसको यहां पर आप अपलोड कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। क्वेश्चन आईडी जो भी आपने सिलेक्ट करी, नेचर ऑफ द ऑब्जेक्शन जो उसमें लिखा हुआ है PDF फाइल में वो आपने सिलेक्ट किया, करेक्ट ऑप्शन आईडी, अब यहां पर आपने क्या किया, कई बार आपसे ये ऑप्शन आईडी भी पूछेगा, क्यों? क्योंकि यहां पर मैंने लिखा है इनकरेक्ट आंसर की। इनकरेक्ट आंसर की का मतलब कि जो चार ऑप्शन वहां पर गिवन थे वो इनकरेक्ट है, तो ये आपसे पूछेगा ऐसा कौन सा ऑप्शन था जो करेक्ट है, उसका ऑप्शन आईडी आपको यहां पर मेंशन कर देनी होगी। लेकिन याद रखिएगा हर एक की ऑप्शन आईडी आपके पास में हो, क्योंकि ये कॉपी पेस्ट नहीं होगी ऑप्शन आईडी, ये आपको मेंशन करनी होगी, टाइप करनी होगी, ठीक है। फिर इसके बाद रिमार्क जो मैंने PDF में दिया है वो आप यहां पर लिख देंगे, इसको सबमिट कर देंगे, दैट्स इट। जैसे ही आप इसको सबमिट करेंगे, अपलोड करेंगे, कुछ इस तरीके से आपको दिख जाएगा। डॉक्यूमेंट वन हमने अटैच किया तो जिस नाम से वो डॉक्यूमेंट है उसकी फाइल यहां पर अटैच हो गई। आप चार डॉक्यूमेंट और भी यहां पर अटैच कर सकते हैं, document two, document three, document four, document five and so on. और फिर आपको ये दिख जाएगा सक्सेसफुली अपलोडेड कि ये जो आपका पर्टिकुलर ऑब्जेक्शन है एक क्वेश्चन के लिए वो क्या हो गया है, अपलोड हो गया है। अब सेम तरीके से दूसरे क्वेश्चन का प्रोसेस करिए, तीसरे क्वेश्चन का प्रोसेस करिए, और जितने भी ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चंस हैं एक एक करके फिल करते रहिए। क्लोज कर दीजिएगा इस पर्टिकुलर विंडो को। एक मैंने आपको और एग्जाम्पल दिखाया है। सपोज करिए एक क्वेश्चन की आईडी है this one जो हमने चूज करी, नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन हमने लिखा ऑल ऑप्शंस इनकरेक्ट, यहां पे सारे ऑप्शंस क्या हैं, इनकरेक्ट है। तो अब ये हमसे ये नहीं पूछेगा कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, अब डायरेक्ट हमसे रिमार्क मांगेगा। जैसे पहले वाले केस में क्या था, हमने यहां पर लगाया था इनकरेक्ट आंसर की, इनकरेक्ट आंसर की पर इसने मांगा करेक्ट ऑप्शन बताओ, तो हमने करेक्ट ऑप्शन की आईडी दे दी। लेकिन अगर हम नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन को चूज करते हैं ऑल ऑप्शंस इनकरेक्ट, तो हमसे बीच वाला यानी ऑब्जेक्शन आईडी नहीं मांगेगा। समझ में आ रहा है ना, ऑप्शन की आईडी हमसे नहीं मांगेगा, डायरेक्ट रिमार्क मांगेगा, क्लिक here to upload मांगेगा और सबमिट मांगेगा। जैसे ही हम सबमिट कर देंगे सक्सेसफुली इस तरीके से क्या होगा, सबमिट हो जाएगा। इस तरीके से आपको जितने अटैचमेंट्स अटैच करने हैं यहां पर आप अटैच कर सकते हैं और फाइनली सक्सेसफुल तरीके से आपको दिखा देगा कि ये देखिए आपका जो रिस्पॉन्स है वो हमने कलेक्ट कर लिया है। ये पेज आ गया आपके पास, तो समझ जाइएगा कि आपका ऑब्जेक्शन सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है, है ना। This page proves your objection is successfully applied. Clear है यहां तक? Very good. अब पॉइंट्स टू रिमेंबर, यहां पर याद आपको क्या-क्या चीजें रखनी है जरा एक बार देखिए।
You can upload objections on any question by similar way. इस तरीके से आप जितने भी क्वेश्चंस को चाहें उनको ऑब्जेक्शंस आप अप्लाई कर सकते हैं। इन केस ऑफ एरर, कह रहा है अगर कोई एरर आती है, जैसे कई बार क्या होता है कि आपको बहुत टाइम लगता है अप्लाई करने में, ऑब्जेक्शन को अप्लाई करने में, तो सेशन कई बार आपका एक्सपायर हो जाता है जिसकी वजह से एरर आ जाती है। घबराए ना, अगर एरर आती है तो एक बार लॉग आउट करें और फिर से लॉग इन करें पेज को, दोबारा से फिल करें पूरे प्रोसेस को, और थोड़ा जल्दी करें, है ना, क्योंकि अगर सेशन एक्सपायर हो गया तो फिर आपको बार-बार वो प्रोसेस करना होगा। रिमार्क्स ओनली टेक्स्ट सपोर्टेड, कई बार इसलिए भी एरर आती है क्योंकि जब हम रिमार्क देते हैं तो उसमें कॉमा या कोई स्पेशल सिंबल लगा देते हैं, डॉट, कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा। तो कोशिश करें कि जब भी आप रिमार्क दें वो टेक्स्ट फाइल ही हो, वो टेक्स्ट हो जो कॉपी पेस्ट करे वहां पर, और अगर कोई कॉमा है, कोई फुल स्टॉप है तो उसको ना यूज करें, क्योंकि ऐसा करने पर भी कई बार एरर थ्रो कर देता है। तो नॉर्मल टेक्स्ट हो, कोई कॉमा नहीं हो, कोई कोटेशन मार्क ना हो, कोई स्पेशल सिंबल का इस्तेमाल ना किया गया हो रिमार्क वाले सेक्शन में। Next, one time one objection, repeat the process. एक समय में आप एक ही ऑब्जेक्शन कर पाएंगे, दोबारा ऑब्जेक्शन करने के लिए फिर से आपको उस प्रोसेस को रिपीट करते रहना है। जितने भी क्वेश्चन आप चाहें उतने क्वेश्चंस का ऑब्जेक्शन आप लगा सकते हैं। तो वन टाइम पर एक ही ऑब्जेक्शन होगा, लेकिन उसी प्रोसेस को आपको रिपीट करना होगा। प्रॉपर इंटरनेट कनेक्टिविटी है ना, बहुत जरूरी है। इंटरनेट कनेक्शन प्रॉपर होना चाहिए, तभी आपका ये पॉसिबल होगा, वरना बार-बार सेशन एक्सपायर हो जाएगा या फिर आपको वो आगे प्रोसीड नहीं करने देगा। All candidates must apply the objection, ये तो बहुत जरूरी है, सभी कैंडिडेट्स को यहां पर ऑब्जेक्शन अप्लाई करना ही करना है, है ना, क्योंकि अगर कल को ये गाइडलाइन आ गई कि उन्हीं के मार्क्स बढ़ेंगे या उन्हीं के साथ ये डील किया जाएगा, उन्हीं का एक्सेप्ट किया जाएगा ऑब्जेक्शन, उन्हीं के नंबर्स को इंक्रीज किया जाएगा जिन्होंने फिल किया है, तो फिर वो रह जाएंगे कैंडिडेट्स जिन्होंने फिल नहीं किया था। तो सभी कैंडिडेट्स को यहां पर ऑब्जेक्शन अप्लाई करना ही करना है। ऑब्जेक्शन PDF फाइल, इसके रिगार्डिंग भी एक बार जान लीजिए कि जो मैंने ऑब्जेक्शन की PDF फाइल आपको टेलीग्राम पर दी है, only provided for thirty first July 2023 candidates, वो कैंडिडेट्स जिनका पेपर 31 जुलाई को सेकेंड शिफ्ट में हुआ था, उन्हीं के लिए ये ऑब्जेक्शन PDF फाइल्स प्रोवाइड की गई हैं, उन्हीं को ये ऑब्जेक्शन करना है। क्यों? क्या फर्स्ट शिफ्ट कैंडिडेट्स के लिए कोई क्वेश्चन ऑब्जेक्शन वाला नहीं है?
देखिए, ऐसा कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन नहीं लगा जिस पर आप ऑब्जेक्शन अप्लाई कर सकते हैं। कई सारे कैंडिडेट्स ने मुझे क्वेश्चन भेजे कि सर इसमें एरर लग रही है, फर्स्ट शिफ्ट में इसमें एरर लग रही है। आप चाहें तो बिल्कुल उनको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो क्वेश्चन कहीं ना कहीं सही है। तो हमने कोशिश ये करी है कि आपको हम वही फाइल्स प्रोवाइड करें जिसमें 100% एरर है। लेकिन अगर आपको लगता है कि किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में एरर है तो आप बिल्कुल उसके साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को अटैच करते हुए उस ऑब्जेक्शन को अप्लाई कर सकते हैं। समझ में आ गया? तो यहां पर हमने जो PDF फाइल प्रोवाइड करी है ये सिर्फ और सिर्फ सेकेंड शिफ्ट के कैंडिडेट्स वाले स्टूडेंट्स के लिए की है, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट कैंडिडेट्स के लिए कोई ऑब्जेक्शन नहीं हो सकता है मेरी तरफ से। अगर मुझे कल को लगता है कि कोई फाइल बनती है तो मैं बिल्कुल अपलोड कर दूंगा, लेकिन अभी तक ऐसा कोई क्वेश्चन मुझे नहीं दिखा जिसमें ऑब्जेक्शन किया जा सकता है। सभी वैलिड हैं, लेकिन फिर से मैं रिपीट कर दूं आपको कि अगर आपको लगता है कि इस क्वेश्चन में अप्लाई किया जा सकता है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अप्लाई करने पे मार्क्स आपके कम तो होंगे नहीं, है ना। ऐसा तो होगा नहीं कि मार्क्स कम हो जाएंगे। अगर सही हो गया तो बिल्कुल आपके मार्क्स बढ़ जरूर जाएंगे। तो अगर आपको लगता है कि पर्टिकुलर क्वेश्चन में कोई एरर हो सकती है तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। 17 objection PDF proof provided to you via Telegram. मैंने जो आपको 31 जुलाई 2013 सेकेंड शिफ्ट कैंडिडेट्स के लिए कितने प्रूफ प्रोवाइड किए हैं, टोटल 17 ऑब्जेक्शंस जो कि हमें मिल चुके हैं अभी तक सेकेंड शिफ्ट वाले कैंडिडेट्स के केस में। सेकेंड शिफ्ट में जो पेपर हुआ टोटल 17 ऑब्जेक्शंस अभी तक हो चुके हैं। अगर हमें कोई और क्वेश्चन में लगता है, है ना, या अगर आपको लगता है तो आप भी हमें लगातार भेज ही रहे हैं तो हम उसको भी वहां पर ऐड कर देंगे। लेकिन अभी तक जो प्रॉपर हमें मिल पाया है वो है 17 ऑब्जेक्शंस की PDF फाइल जो मैंने आपको प्रोवाइड करी है। समझ में आ गया गाइस? यहां तक बहुत मेहनत लगी है इनको तैयार करने में। जब आप देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि सर ने काफी मेहनत से इन PDF फाइल्स को तैयार किया है, है ना। तो बस आप लोग का सिलेक्शन हो जाए, आपके मार्क्स इंक्रीज हो जाएं, है ना। लेकिन इंक्रीज हो या ना हो ये मुद्दा नहीं है। बात ये है कि जितना आपने किया है कम से कम वो मार्क्स तो आपको मिलने ही चाहिए, है ना। और क्योंकि यहां पर ब्लंडर हुआ है इतना बड़ा UPPCL की तरफ से, तो मार्क्स इंक्रीज तो होंगे ही होंगे। Getting the point?
तो ये तो हो गया, आपको जो फाइल्स मिलेंगी वो टेलीग्राम से मिलेंगी, यहाँ तक आप समझ गए हैं। That's it guys. तो हमने यहाँ पर पूरे प्रोसेस को डिस्कस कर लिया है कि कैसे आप ऑब्जेक्शन करेंगे, क्या है इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। एक बार इसको दोबारा से देख लीजिएगा अगर कहीं पर भी कंफ्यूजन है। बहुत अच्छे से ड्राफ्ट करके मैंने आपको बता दिया है किस तरीके से आपको ऑब्जेक्शन अप्लाई करना है। PDF फाइल्स आपको जो प्रूफ हैं, जो सपोर्टेड डॉक्यूमेंट है, वो आपको टेलीग्राम पर अवेलेबल हो जाएँगे, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर लीजिएगा और उनको अपलोड और ब्राउज कर दीजिएगा अपने फॉर्म में। क्लियर है? तो I hope कि ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो, मेहनत अगर आपको लगी हो यहाँ पर हमने की है आपके लिए बहुत दमदार तरीके से, है ना, तो एक बार लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Hope for the best guys, है ना। उम्मीद करते हैं कि सब अच्छा ही होगा। जो भी डिसीजन यहाँ पर यूपीपीसीएल के लिए लिया जाएगा हम उसका वेट करेंगे, है ना। फिर आगे क्या प्रोसेस होना चाहिए फिर हम आपको अपडेट करेंगे अगर कोई अपडेट आता है यूपीपीसीएल की तरफ से। साथ ही साथ हमने भी कुछ कैंडिडेट्स के केस में ऑब्जेक्शन अप्लाई कर दिया है। साथ ही साथ कुछ मेल्स भी हमारी तरफ से ट्रिगर किए गए हैं यूपीपीसीएल को, जिसमें रिक्वेस्ट की गई है कि इसको जल्द से जल्द देखें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनमें ऑब्जेक्शन बन रहा है। कंप्यूटर ही नहीं बाकी सब्जेक्ट्स में भी ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनमें ऑब्जेक्शन बन रहा है। तो ये कहीं ना कहीं बहुत लेंथी प्रोसेस है, है ना, इतना आसान नहीं है हर एक क्वेश्चन में अप्लाई करना और फिल करना। तो कैंडिडेट्स की कितनी एनर्जी यहाँ पर वेस्ट हो रही है, है ना। तो देखा जाए तो इस पूरे प्रोसेस को कहीं ना कहीं बहुत डीपली एक बार देखने की रिक्वायरमेंट है कि कहाँ पर क्या-क्या गलतियाँ हुई हैं यूपीपीसीएल के थ्रू, क्योंकि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली स्टूडेंट का जो मोरल है वो गिरता है इन सब चीजों से, है ना। क्योंकि पहले वो प्रिपरेशन करे, एग्जाम की डेट श्योर नहीं होती कि कब एग्जाम होगा, एग्जाम इतनी लेट होता है, फिर पता चलता है अच्छा इस इस दिन को एग्जाम है, सेंटर इतनी दूर दूर भेज दिए जाते हैं, है ना। ये भी एक मुद्दा है जिस पर यूपीपीसीएल को विचार करने की रिक्वायरमेंट है। फिर उसके बाद पेपर कैंसिल हो जाता है सर्वर एरर की वजह से, अगेन कैंडिडेट सफर करता है 40 दिन तक, दोबारा पढ़ाई करता है पैटर्न को देखते हुए, फिर से रिवीजन करता है, जो इतना आसान नहीं है, है ना। देखने में लगता है बढ़िया है, 40 दिन मिल गए, लेकिन वाकई अगर देखें तो फिर से पैनिक लेकर दोबारा से स्टार्ट करना, that is really a very tough job. फिर उसके बाद एग्जाम दे भी आता है दोबारा कैंडिडेट, अगेन ऑब्जेक्शन करे फिर उसके बाद वो भी एक नहीं दो नहीं 20-20 क्वेश्चन में हर एक सब्जेक्ट में अलग-अलग, तो कैसे भैया ना, ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है यूपीपीसीएल की वैकेंसी को लेकर, जिसमें मुझे उम्मीद है कि आगे आने वाले समय में यूपीपीसीएल एक अच्छा डिसीजन लेगा और इस पे शायद कोई बढ़िया वर्क करे, उम्मीद कर सकते हैं और हम लोग कर भी क्या सकते हैं, राइट। तो thank you very much guys. और भी आगे अगर कोई अपडेट होता है तो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। बाकी इस वीडियो के नीचे आप हमें बताइएगा कि आपको और क्या रिक्वायरमेंट लगती है, क्या आपको रिक्वायरमेंट लग रही है, क्या आपका फीडबैक है, कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा है, इसको लेकर आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा, अपने एक्सपीरियंस को जरूर शेयर करिएगा। साथ ही साथ वो कैंडिडेट्स जो यूपीपीसीएल की प्रिपरेशन कर रहे हैं और टारगेट लेकर चल, चल रहे हैं 2024 नेक्स्ट ईयर के लिए जो प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो कोर्स से भी कनेक्ट कर सकते हैं। UPPCL Assistant Accountant के कोर्स से कनेक्ट करने के लिए Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा। किसी भी कंफ्यूजन के रिगार्डिंग, कोर्स के रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजन है, कुछ पूछना है तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप हमसे डायरेक्ट अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में कुछ नए अपडेट्स के साथ। Till then bye bye and take care. Thank you very much guys. God bless you all.